हेलो, नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम, शुभ संध्या। साथियों, मैं रामेंद्र कुमार आपका अपना यूट्यूब चैनल Mahi study point 26 में स्वागत करते हैं। साथियों, अभी कुछ कमेंट्स आ रहे थे और कमेंट्स क्या, जिनकी ज़रूरत के हिसाब से मैंने आज भारतीय संविधान के अनुच्छेद को डिस्कस करेंगे, उनमें जानेंगे कि कौन सा अनुच्छेद विशेष महत्वपूर्ण है, कहाँ से क्वेश्चन उठता है, कि हर एग्जाम में अनुच्छेद भारत से, भारतीय संविधान से अनुच्छेद से एक या दो या तीन क्वेश्चंस मेरे बनते हैं। तो साथियों चलते हैं, डिस्कस करते हैं आज के महत्व। आज का टॉपिक जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है और जो साथी मेरे नए हैं वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने उन साथियों तक ही भेजें। ये जो वीडियोज है हमारा, ये विशेष कर किसके लिए, एल टी ग्रेड और एसआई भर्ती, यानी जो अभी आने वाली दरोगा भर्ती है, और सुपर टेट के लिए ये बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि अगर आपने ये वीडियोस देख लिया तो आपको अनुच्छेद कहीं पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, यानी ऑल इन वन, एक एक अनुच्छेद, टोटल अनुच्छेद आपसे हम डिस्कस करेंगे इसमें। <clears throat> तो साथियों बगैर टाइम वेस्ट किए आते हैं अपने टॉपिक पर। देखिए, तो जैसा कि हमें पता है भाई, इसके भारतीय संविधान में कितने भाग हैं, कितने अनुच्छेद हैं। एक चीज़ आप ध्यान रखिए, इनके भागों को ध्यान रखेंगे, कितने अनुच्छेद हैं वो आप ध्यान रखेंगे, कितने अध्याय हैं वो आप ध्यान रखेंगे। तो इस सब को चल चलिए स्टार्ट करते हैं। भाग फर्स्ट की बात करते हैं। भाग एक में जो अनुच्छेद दिए हुए हैं वो क्या है। भाग एक जो है संघ और उसके राज्य, यानी जो भाग एक है वो संघ और राज्य के बारे में बात करता है। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, संघ और राज्य किस किस भाग में आते हैं? तो भैया भाग नंबर एक में आते हैं, ये आप विशेषकर ध्यान रखें। फिर इसके बाद आता है अनुच्छेद ए फर्स्ट, संघ एवं उसके संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। तो ये डिवाइडेशन जो है अनुच्छेद एक में दिया गया कि किसी किसी संघ का नाम और राज्य क्षेत्र, और राज्य क्षेत्र के बारे में अगर पूछा जाए अनुच्छेद नंबर एक होता है। अनुच्छेद नंबर दो, नए राज्यों में प्रवेश या स्थापना। जब भैया कोई नया राज्य का नया राज्य बनाया जाता है तो वो किस अनुच्छेद के तहत होता है? तो अनुच्छेद नंबर दो के तहत होता है। आपसे ये पूछा जा, जा सकता है कि नए राज्यों का प्रवेश और स्थापना, नए राज्यों की स्थापना किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? तो हमें बिल्कुल गलत नहीं करना है भैया, अनुच्छेद नंबर दो के तहत आती है। ठीक, ओके गाइस, आप समझ गए होंगे। फिर आता है अनुच्छेद नंबर तीन, राज्य का निर्माण में सेवाओं के नाम में परिवर्तन। अब आपसे ये ए भी कहेंगे कि देखिए एक एक क्वेश्चन को समझिए और हमसे आपसे पूछ लेंगे कि राज्यों का निर्माण और सीमाओं का नाम परिवर्तन किस अनुच्छेद के तहत आता है, तो अनुच्छेद नंबर तीन के तहत मेरा जे आता है। पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची का संशोधन, भैया पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची में संशोधन दो या तीन अधीनता बनाई जाती है, ठीक है। अब भाग नंबर दो, भाग नंबर एक राज्य संघ एवं उसके राज्य, ठीक है। इसके बाद आता है भाग नंबर दो यानी नागरिकता। नागरिकता में अनुच्छेद मेरे महत्वपूर्ण होने वाले हैं। संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता, संविधान के प्रारंभ यानी जब संविधान शुरू हुआ था तब की नागरिकता के बारे में बात करता है। अनुच्छेद नंबर छः भारत में आने वाले व्यक्तियों की नागरिकता। अब भैया अनुच्छेद नंबर छः जो है भारत में आने वाले व्यक्तियों की नागरिकता के बारे में बात करता है। जो हमारे व्यक्ति बाहर से आते हैं, भारत आने वाले जो भारत यानी विदेशों से अपने भारत में आते हैं और वो यहाँ की नागरिकता प्राप्त कर लेते हैं, तो उनके बारे में जो है अनुच्छेद नंबर छः में वर्णित है। बिल्कुल ध्यान रखेंगे, ये क्वेश्चन हमारा आने वाला होता था, कभी-कभी पूछ लेते हैं। पाकिस्तान जाने वाले की नागरिकता, भाई जाने वालों की नागरिकता से हमारा विशेष महत्वपूर्ण नहीं होता। भारत के बाहर रहने वाले व्यक्तियों की नागरिकता ये भी हमारा अनु, हमारा महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाता है। विदेशी राज्यों की नागरिकता लेने वाले भाई नागरिकता का ना होना, विदेशी राज्यों की नागरिकता लेने पर नागरिकता का ना होना। अगर आप विदेश, विदेशी राज्य में नागरिकता ले रहे हैं और फिर यहाँ की नागरिकता नहीं ले सकते हैं, क्योंकि नागरिकता आप एक ही कंट्री की ले सकते हैं। ये अनुच्छेद नंबर नाइन में वर्णित है। अब आता है अनुच्छेद नंबर दस, नागरिकता के अधिकार का बनाए रखना। जो नागरिक होते हैं, इंडियंस होते हैं या जो हमारे नागरिक हैं, उनके अधिकारों को बनाए रखना, ये अनुच्छेद नंबर दस में आता है। अनुच्छेद नंबर ग्यारह की बात कर कर लेते हैं तो संसद द्वारा नागरिकता के कानून का विनिमय, संसद द्वारा नागरिकता के कानून का विनिमय, संसद के द्वारा नागरिकता के कानून का विनिमय, ये बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे। अब भाग नंबर थर्ड की बात बात कर लेते हैं तो, तो भैया एक बार कमेंट में ज़रूर आप लिखें कि, भा, कि भारतीय अनुच्छेद में कितने भाग हैं, भागों की संख्या लिखें, अनुच्छेद की संख्या लिखें, अनुच्छेद वर्तमान में अनुच्छेद कितने हैं, कितने भाग हैं, कितनी अनुसूचियां हैं, ठीक है। जी आप कमेंट में हमें आप लिख सकते हैं, जी आपके लिए होमवर्क सही। भाग नंबर तीन की बात करते हैं तो मूल अधिकार। अब यहाँ से हमारा क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। कैसे? राज्य की परिभाषा, देखिए अनुच्छेद नंबर ट्वेल्व की बात करता है कि राज्य की परिभाषा भा, और अनुच्छेद नंबर एक भी कहता है।
क्या कहता था कि अनुच्छेद नंबर एक, संघ एवं संघ का नाम और राज्य क्षेत्र। आप कंफ्यूज मत होइए, यहाँ पर सिर्फ राज्य क्षेत्र और संघ का नाम की बात की, की गई है। अनुच्छेद नौ में राज्यों की परिभाषा और स्थापना की, की बात कर की गई है, लेकिन ट्वेल्व में है वो राज्य की परिभाषा, राज्य की परिभाषा के अंतर्गत राज्य की परिभाषा को बताया गया है। मूल अधिकारों को असंगत और अल्पीकरण करने की विधियां, ये थर्टीन। इसके बाद हम फोर्टीन में देखते हैं कि विधि के समक्ष समानता। भाई विधि के समक्ष समानता, इसका मतलब है कि हर नागरिकता को, हर नागरिकों को विधि यानी विधि कानून के समक्ष सबको समानता, सबको समानता प्राप्त हो, ये अनुच्छेद हमारा फोर्टीन में। अब आता है अनुच्छेद नंबर फिफ्टीन। भैया इसको आप ट्रिपल स्टार, फोर स्टार और टेन स्टार आप लगा लीजिए। ये होता है धर्म और जाति भेद का प्रतिशोध। भैया धर्म, जाति, लिंग के आधार पर भेदभाव करने का अनुच्छेद किसमें आता है? वो अनुच्छेद हमारा फिफ्टीन में आता है। जी आप ध्यान रखें, जी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता था पहले, हो सकता है कि अब कम कर दिया गया। लोक नियोजन के अवसर की समानता, भैया आप देखिए जो क्वेश्चन आ चुका है, जो मोस्टली पहले आते थे, उन क्वेश्चंस को आप निग्लेक्ट करिए, क्योंकि एग्जामिनर आपको पता है कि उन्होंने अनुच्छेद सत्रह आपने रट रखा है, तो वो क्यों पूछेगा भाई। अस्पष्टता का अंत वो आपसे क्यों पूछेगा? उसे आप एग्जामिनर्स को पता है कि जो हम क्वेश्चन बहुत बार रिपीट कर चुके हैं तो लोगों ने रट लिया है, वो तुम्हें पता है, तो वो क्यों पूछेगा? वो तो ये क्वेश्चन पूछेगा जो जो तुम्हें नहीं पता, जो तुम छोड़ते हो वो उठाएगा क्वेश्चन, ठीक है। तो इसलिए उनको उनको रिवीजन के साथ में नए क्वेश्चंस जो अभी तक नहीं आए हैं उन पे आप विशेषकर ध्यान दें, तब हमारा कुछ कल्याण हो सकता है साथियों, ठीक है। अब अस्पष्टता का अंत, भाई छुआछूत का अंत जो है वो अनुच्छेद सेवनटीन में है, जी आप ध्यान रखें। उपाधियों का अंत अनुच्छेद एटीन में दिया गया। स्वतंत्रता का अधिकार भैया उन्नीस अनुच्छेद नाइनटीन वॉक की स्वतंत्रता, वॉक मीन्स घूमना। आप नाइनटीन जो आर्टिकल मेरा नाइनटीन कहता है कि वॉक की स्वतंत्रता, हम अपने कंट्री में कहीं भी रह सकते हैं, कहीं भी बस सकते हैं, कहीं भी आ जा सकते हैं। ये स्वतंत्रता हमारी कहाँ मिलती है? अनुच्छेद नाइनटीन में मिलती है। अपराधों के दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण, अपराधों के दोष सिद्ध सिद्धि के संबंध में संरक्षण, जो, जो अपराध होते हैं इनके दोष सिद्ध हो जाने के संबंध में संरक्षण प्राप्त करना अनुच्छेद बीस यानी ट्वेंटी की आप बात करते हैं। अब अनुच्छेद ट्वेंटी वन की बात करते हैं तो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, भैया दैहिक और प्राण अपनों बचाव करने की स्वतंत्रता सभी को है, अनुच्छेद ट्वेंटी वन की बात करता है। अनुच्छेद ट्वेंटी, ट्वेंटी वन का का की क्या बात करता है, ये क्वेश्चन है यहाँ पे भैया ट्रिपल स्टार फोर स्टार जितने आप स्टार स्टार आप बना सको बना लो। Question number article number twenty one का का है छः से चौदह वर्ष की आयु क्या है कि छः से चौदह वर्ष की अब के बच्चों को शिक्षा का अधिकार। जी आप क्वेश्चंस बिल्कुल आप रट लीजिए भैया, बिल्कुल आपको आने वाला है कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों को शिक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत दिया गया, तो आर्टिकल ट्वेंटी वन के अनुसार दिया गया, ठीक है। कुछ दशाओं में गिरफ्तारी से संरक्षण, भैया अगर, अगर आपको कोई गिरफ्तार करता है तो उस कुछ दशाओं में गिरफ्तारी से संरक्षण, तो आप उस पर क्वेश्चंस कर सकते हैं किस अधिकार के तहत, किस आर्टिकल के तहत, ट्वेंटी टू के तहत। मानव के दुर्व्यवहार एवं बाल श्रम, बाल आश्रम, तो भैया मानव का थोड़ा पार अब बाल श्रम को जो अनुच्छेद तेईस में दिया गया। अनुच्छेद ट्वेंटी फोर भैया जो क्वेश्चन देखो रिपीटेशन जे आ चुका, कई बार आ, आया हुआ है कि कारखानों में बालक का, का नियोजन प्रतिशत, जो कारखाने हैं उनमें बालकों को एक समय सीमा तय है कि चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को हम किसी भी कारखाने में कार्य नहीं दे सकते, ना उनको हम मजदूरी करा सकते हैं। तो ये अगर कहीं पर मिलता है तो अनुच्छेद 24 के तहत आप कार्रवाई करने के लिए तैयार हैं। तो ये हमारा अनुच्छेद 24 में दिया गया कारखानों में बालक का नियोजन का प्रतिशत, यानी अठारह वर्ष से नीचे के जो हैं उनको कारखानों में वो कार्य नियोजन का दिया गया। <clears throat> धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, भैया धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, धर्म का प्रचार आचार प्रचार की स्वतंत्रता। अनुच्छेद 25 कहता है कि धर्म का आचार और प्रचार की स्वतंत्रता हमारा दिया आर्टिकल नंबर 25 में दिया जाता है। अनुच्छेद 26 में धार्मिक कार्यों की प्रतिबद्धता पर स्वतंत्रता, धार्मिक कार्य जो भी हम अपने धार्मिक कार्य करते हैं वो आर्टिकल नंबर 26 के तहत आता है। अब आर्टिकल नंबर 27 कहता है कि किसी विशिष्ट धर्म की अभिव्यक्ति के लिए करों करों के समुदाय के बारे में स्वतंत्रता। अब किसी विशेष धर्म की अभिव्यक्ति के लिए करो, ठीक है, समुदाय के बारे में स्वतंत्रता आर्टिकल नंबर 27 की बात करता है। तो आर्टिकल नंबर 28 की बात करता है कुल शिक्षा संस्थानों एवं धार्मिक शिक्षा एवं धार्मिक उपासना की उपस्थिति के बारे में स्वतंत्रता। अब यह जो आर्टिकल मेरा 28 क्या बोल रहा है कि कुल शिक्षा शिक्षा संस्थानों संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा, भैया हमारे यहाँ जो आर्टिकल्स है भारत भारत में है, कई धार्मिक शिक्षाओं के स्कूल संस्थाएँ चलती हैं धार्मिक उपासनाओं के के आधार पे, जैसे मदरसा हो गया या वैदिकालीन जो हमारे चलते थे उनके आधार पे शिक्षा। तो ऐसे जो धर्म विशेष की शिक्षा जो, जो आती है वो आर्टिकल ट्वेंटी, ट्वेंटी एट के तहत आती है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि धार्मिक शिक्षा किस अनुच्छेद के तहत आती है, तो 28 आप लगाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं 29। अब अल्पसंख्यकीय वर्गों के हितों का संरक्षण, अल्प जो अल्पसंख्यकों के वर्गों का हितों, हितों का संरक्षण अनुच्छेद 29 के तहत आता है। ये क्वेश्चन सम ये हमारा आ चुका है। शिक्षण संस्थानों स्थापना प्रवेश प्रशासन करने का अल्पसंख्यकी वर्ग का अधिकार, ठीक है। अब 21 का की बात करते हैं, आपदाओं आदि का अर्जन के लिए उपबंध करने वाली वित्तीय की व्यावृत्ति, ठीक है। और थर्टी वन, 31 खा के अंतर्गत कुछ अधिनियमों एवं विनिमयों का विनिमयीकरण किया जाता है, वो आर्टिकल 21 में। अब 21 का की बात करते हैं तो कुछ निर्देशक तत्व को प्रभावित करने वाली विधियों की व्यावृत्ति, ठीक है। अब आता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। भैया अब आता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अनुच्छेद 32 की बात करते हैं, अधिकारों को परिवर्तित करने के, के लिए उपचार। अगर उनके अधिकार हैं उनको परिवर्तित किया जा सकता है, ऐसा अधिकार अनुच्छेद 32 में दिया गया। और 33 अनु, अनुच्छेद 33 इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों का बलों आदि को लागू करने में उपातरण करने की संसद की शक्तियों का अनुच्छेद 34, अनुच्छेद 34 कहता है कि जब किसी क्षेत्र में सेना विधि तब इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों पर प्रबंधन किया जा सकता है, ठीक। आर्टिकल 35 कहता है, भैया आर्टिकल 35 कहता है कि इस भाग के उपबंधों पर को प्रभावित करने का विधान ऊपर है। जो आर्टिकल्स बहुत महत्वपूर्ण होगा हम उसको आपको जरूर बता देंगे कि इस इसको आप टिक करिए और ये आने वाला है, ठीक है। केवल विशेष ही अधिकार आर्टिकल्स को देखेंगे, अगर सारे अधिकार सारे आर्टिकल्स को हम पढ़ेंगे तो काफ़ी टाइम होगा, वीडियो हमारा काफ़ी लेंथी हो जाता है। तो और जा-, और ज़्यादा लेंथी वीडियो आप लोग भी ना देखने में इंटरेस्ट लेते हैं, इसलिए वीडियो छोटा बनाओ, इंटरेस्ट पैदा हो करो, इंटरेस्ट होना चाहिए हमारा। अम, थर्टी फाइव चलिए, राज्य के नीति नीति निर्देशक, नीति के निर्देशक तत्व। अब राज्य के नीति के निर्देशक तत्व के अंतर्गत कितने आर्टिकल्स आते हैं? और हाँ ये एक आर्टिकल्स पूछ लेते हैं भैया कि भाग एक में कितने आर्टिकल हैं, नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत कितने आर्टिकल्स दिए गए या नीति निर्देशक तत्व कितने आर्टिकल्स में दिए गए तो ये ये एक ड्यूरेशन पूछ लेता है, जैसे पैंतीस से इक्यावन के बीच में है, ठीक है। तो इस टाइप से भी हमें ध्यान रखना है, भाग याद रखना है। चलिए थर्टी सेवन की बात करते हैं कि इस भाग के अंतरिष्ट तत्वों का को लागू होना है। इस भाग के अंतर्विष्ट तत्वों को लागू किया जाता है, जो आर्टिकल थर्टी सेवन बोलता है। राज्य लोक कल्याण की अभिव्यक्ति, ये आर्टिकल्स मेरा थर्टी एट में बनता है। थर्टी नाइन की बात करें, थर्टी नाइन राज्य द्वारा अनुसरणीय कुछ नीति तत्व, भैया राज्य द्वारा अनुसरणीय नीति कुछ नीति तत्व के बारे में बात करते हैं तो अनुच्छेद थर्टी नाइन के, और थर्टी नाइन का समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता, ये हमारा इम्पोर्टेंट आप इम्पोर्टेंट टिक कर लीजिए। थर्टी वन का, थर्टी नाइन का जो है समान न्याय अब निःशुल्क विधिक सहायता जो प्राप्त होती है वो किस आर्टिकल के तहत आती है? अनुच्छेद थर्टी नाइन के अंतर्गत आती है दोस्तों। अब इसके बाद भैया स्टार इसे भी आप ले लें, दो स्टार लगाएं, थ्री स्टार लगाएं, फोर स्टार लगाएं। अगला जो है हमारा टॉपिक्स है वो देखिए अनुच्छेद नंबर फोर्टीन जो आता है, अनुच्छेद नंबर फोर्टीन ग्राम पंचायतों का संगठन। भैया इसको आप कहीं कोने पे लिख लो, ऐसी जगह पे लिख लो जहाँ सामने आपके हर वक्त नज़र में आता रहे, क्योंकि ये आर्टिकल जो अनुच्छेद फोर्टीन है, फोर्टी है, जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम से रिसेंटली आ चुका, अभी जस्ट आ चुका है, तो इसको हम भूल नहीं सकते हैं। हो सकता है ये रिपीटेशन आएगा, अभी रिसेंटली में आया था भैया। हम्म थर्टी वन कुछ दशाओं में काम, शिक्षा, लोक लोक सहायता पाने का अधिकार। अगर कुछ दशाओं में काम, शिक्षा, लोक सहायता प्राप्त करने पाने का अधिकार हमारा अनुच्छेद थर्टी फोर्टी वन की बात करता है। तो फोर्टी वन में कुछ दशाओं में काम, जैसे अभी हमारा जो है कोरोना आ गया था, कोरोना काल में क्या होता है, लोगों को काम नहीं मिलता था, तो ऐसी ऐसे में सहायता सहायता पाने का अधिकारी हम हैं। हम सरकार से दबाव बना सकते हैं, संविधान के तहत दबाव बना सकते थे कि उनको ऐसे में काम दिया जाए। ठीक है, फोर्टी टू की बात करते हैं।
फोर्टी टू की बात करते हैं तो काम के न्याय संगत एवं मनो, मनोचित दशाओं में प्रसूति सहायता उपबंध। ठीक है, अब आर्टिकल नंबर थर्टी फोर मेरा कह रहा है कि कामगारों के लिए निर्वाह मजदूरी आदि। ठीक, कामगारों के लिए निर्वाह मजदूरी। अब article number thirty forty three की बात करता है तो फोर्टी थ्री जो है कामगारों के निर्वाह के लिए मजदूरी इत्यादि। तो भैया सरकार या संविधान संविधान में जो हमारा अधिकार दिया गया कि हमें निर्वाह के लिए मजदूरी यानी मुझे काम दिया जाए। अगर आपको काम निर्वाह के रूप में काम अगर हमें जीवन जीवन यापन करने के लिए मजदूरी का अधिकार दिया गया है, वो वो किसमें? 43 में दिया गया है। 43 का के अंतर्गत उद्योगों में, उद्योगों के प्रबंध में कामगारों का भाग लेना, ये उद्योग प्रबंध है, इनमें कामगारों का भाग लेना जो अनुच्छेद थर्टी फोर्टी थ्री का में दिया गया, फोर्टी थ्री का। ये भी हमारे जे अनुच्छेद हमारे काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं कि भैया काम, कामगारों के लिए भाग का किसमें दिया गया है। तो ये क्वेश्चन अभी तक नहीं आया लेकिन महत्वपूर्ण हो रहे हैं, इसीलिए इनको बताना बहुत ज़रूरी हो रहा है। फोर्टी फोर के अंतर्गत आता है नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता। अब बिल्कुल आप इसके ट्रिपल ट्रिपल लगा लो, सेकंड लगा लो, थ्री लगा लो, फोर लगा लो, भैया जितने स्टार लगाना चाहो। नागरिकों के लिए समान सिविल संहिता किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद नंबर फोर्टीन के अंतर्गत आता है। बालकों के निःशुल्क शिक्षा, भैया पैंतालीस गुड, कितने यहाँ से अनुच्छेद देखो मिल रहे हैं, कितने अच्छे अच्छे अनुच्छेद हैं। बालकों के लिए निःशुल्क शिक्षा एवं अनिवार्य शिक्षा का उपबंध। तो भैया यहाँ पर चौदह वर्ष तक के बालकों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का उपबंध किस अनुच्छेद के तहत है? तो अनुच्छेद फोर्टी फाइव के तहत है। ये क्वेश्चन एक बार नहीं, दस बार नहीं, कई बार रिपीट हो चुका है, इसीलिए इसको हम बहुत ही ध्यान से रखेंगे, ध्यान रखेंगे। इसमें, इसके में हमें स्टार जितने आप चाहो स्टार जोड़ सकते हो भैया, ठीक है। अब आर्टिकल नंबर 46 की बात करते हैं तो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं अन्य दुर्बल वर्गों के शिक्षा शिक्षा एवं अर्थ संबंधी, ठीक है, संबंधी हितों की अभिवृद्धि, ये अनुच्छेद 46 में लिखा गया है। अब अनुच्छेद 47 की बात करते हैं तो पोषाहार स्तर एवं जीवन स्तर को ऊँचा करने, लोक स्वास्थ्य को सुधार करने का राज्य का कर्तव्य बनता है। भैया राज्य का कर्तव्य है, यानी राज्य का कर्तव्य है कि पोषाहार स्तर, जीवन स्तर को ऊँचा करना। जो जो सरकारें हैं, संविधान में कहा गया है कि जो जो हमारी लोक सरकारें हैं, राज्य की सरकारें हैं, जो उनका कर्तव्य बनता है कि पोषाहार स्तर को ऊँचा उठाएँ, जीवन स्तर को ऊँचा ऊँचा करने के लिए हमारे नागरिकों को सुविधाएँ प्रदान करें, उनको स्वस्थ रहने की सुविधाएँ, स्वास्थ्य की सुविधाएँ प्रदान कराना ये हमारे संवैधानिक अधिकार में अंतर, अंतर्गत आ जाता है। आर्टिकल नंबर 48 की बात करते हैं, कृषि कृषि एवं पशुपालन संगठन। भैया कृषि और पशुपालन संगठन की अगर बात कर लेते हैं तो आर्टिकल नंबर 48 हमारा हो जाएगा, इसको हम ध्यान रखेंगे। अब आर्टिकल नंबर 48 का, जे 48 का देखिए इम्पोर्टेंट बन रहा है मेरा, क्यों? पर्यावरण, वन एवं जीवों जीवों के संरक्षण किस आर्टिकल के तहत आता है? तो आर्टिकल नंबर 48 का के तहत आ जाता है। 49 की बात करते हैं तो राष्ट्रीय स्मारक स्थानों, भैया 48 और 49 जो दोनों 48 49 जी आप दोनों इनमें टिक कर लीजिए, अच्छे से टिक कर लीजिए, और ना अगर टिक करें तो स्क्रीनशॉट आप जरूर ले लें। तो ये क्वेश्चंस जो हम बता रहे हैं, ये आर्टिकल्स आप नोट करके रखिए, ये आर्टिकल्स बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। राष्ट्रीय स्मारक स्थानों की वस्तुओं का संरक्षण ये आर्टिकल नंबर 49 के तहत आता है, आप ध्यान रखेंगे। <coughs> अब आता है कि कार्यपालिका से न्यायपालिका का, कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण। अब कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण जो आता है वो अनुच्छेद किस अनुच्छेद के तहत आता है? तो वो अनुच्छेद 15 के तहत आता है। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा, ये आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे। था 51 की बात करेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, शांति और सुरक्षा की जो अनु, अनुच्छेद 40, 51 में है, ये हमारा दिया गया। अब आते हैं अनुभाग फोर का के तरफ। भाग फोर का मूल कर्तव्यों की बात करते हैं। अब संविधान ने हमारे कुछ मूल कर्तव्य भी बताए गए हैं, इनमें किस अनुच्छेद के तहत आते हैं इनको हम देखेंगे। अनुच्छेद 51 मूल मूल कर्तव्य। अगर आपसे पूछा जाता है क्वेश्चन कि मूल कर्तव्य किस भाग में है तो आप 41 लगाएँगे, 41 का, सॉरी 51 का लगाएँगे। क्या मूल कर्तव्य की अगर बात करता है तो हम भैया लगाएँगे 51 का। अगर पूछता है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की बात करता है, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की बात करता है तो हम 51, ओनली 51 लगाएँगे, लेकिन 51, 51 का जब लगाएँगे तो मूल कर्तव्यों की बात करेंगे, ठीक है।
साथियों, जो हमारा आज अभी अभी तक अनुच्छेद 51 ही हमने कंप्लीट किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम टोटल जो इतने मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं उन्हीं आर्टिकल्स पे डिस्कस करेंगे। Thank you for watching my videos. साथियों, अगला लेक्चर आप भूल, आप देखना ना भूलें, क्योंकि उसमें भी इससे भी महत्वपूर्ण अभी तक जो थे वो जो हमने बताया बहुत महत्वपूर्ण, उनको आप नोट कर लीजिए, एक नोट्स बना लीजिए, कॉपी पेन लेके बैठा करें साथी। इसके बाद जो हम दूसरे वीडियो में इसके सारे के सारे क्वेश्चंस डिस्कस कर लेंगे कि क्या बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। Okay guys, thank you for watching my videos.